हेलो एवरिवन, वेलकम टू कोकिंग वित रुपाली, आज हम बनाने वाले हैं बनाना बंस, जिसे मैंगलोर बंस भी कहा जाता है दो केले लिये हैं, इसमें डालेंगे आधा कब गुड़ अब बढ़िया से दोनों चीजों को मिक्स कर लेते हैं आधा चमच इलाइची पाउडर डाल लेते हैं, उसी के साथ दो कब गेहु का आटा लिया है अब थोड़ा थोड़ा करके सारा आटा डालके इसका हमें एक सक्त वाला डो तयार करना है दो कब आटा इस्तमाल करने के बाद भी और थोड़े आटे की जरुरत लगी इसलिए हमने और आधा कप आटा इस्तमाल किया है इसका मतलब टोटल रेसिपी के लिए हमें धाई कप गेहु के आटे की जरुरत पड़ी है अब एक मीडियम साइज की लोई ले लेते हैं और एक पूरी की शेप में हमें इसे ढालना है ध्यान रखे पूरी जो है हलकी सी मोटी बेले अब मीडियम फ्लेम पे सारे बंस को फ्राइ कर लेते हैं बनाना बंस में बैसिकली मेदा और शकर का इस्तमाल किया जाता है पर बच्चों के लिए या फिर बड़ों के लिए ये बिल्कुल भी हिल्दी नहीं होता है इसलिए हम इस रेशिपी में घीहु का अटा और गुड का इस्तमाल कर रहे है फूरीज इसी तरह से हमारे साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करें उसी के साथ साथ बेल आइकोन को दबाना भी ना भूले ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको जाए बनाए गए बंस को चार से पाच दिन तक एरटाइट कंटिनर में आप आराम से रख सकते हो चाई के साथ बहुत ही बढ़िया कॉंबिनेशन है तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ करें